हेलो बच्चों, आज मैं आपको कक्षा आठवीं जिसका विषय है गणित, इसकी वर्कशीट नंबर 27 समझाऊंगी, जिसकी डेट है मेरे पास 29 अक्टूबर 2021। आज की वर्कशीट में हम नया टॉपिक करने वाले हैं क्षेत्रमिति। पहले देख लेते हैं कि ये टॉपिक है क्या, उसके बाद इसको हम शुरू करते हैं। देखो लिखा है, हम अपने आसपास विभिन्न प्रकार की वस्तुएं देखते हैं। सभी वस्तुओं की कोई ना कोई आकृति होती है, जिनमें से कुछ वस्तुओं की आकृति का स्वरूप जटिल होता है और कुछ का सरल। कुछ आकृतियां को हम ज्यामितीय आकृतियां भी कहते हैं, क्योंकि उन आकृतियों के गुण और आकार हमारे द्वारा परिभाषित किए जा चुके हैं और उन आकृतियों का परिमाप, परिधि, क्षेत्रफल भी हम ज्ञात कर सकते हैं। इन्हीं ज्यामितीय आकृतियों में से कुछ के बारे में आज हम पढ़ेंगे। देखो आपसे क्या कह रहे हैं, अगर आप अपने आसपास देखो ना तो आपको बहुत सारी वस्तुएं ऐसी दिखेंगी जिनकी कोई ना कोई आकृति होती है। कुछ की आकृति बहुत मुश्किल सी होती है, जटिल, कुछ की बहुत आसान सी होती है। कुछ ऐसी आकृतियां भी होती हैं जो ज्यामितीय आकृतियां होती हैं, जैसे कि आप त्रिभुज कह सकते हो, वर्ग कह सकते हो, आयत कह सकते हो। इनके आपको सबको आपका परिमाप, क्षेत्रफल, परिधियां, ये सब आपको इनके पता है, ठीक है। तो आज हम इन्हीं के बारे में ही बात करने वाले हैं। जैसे कि आप देखो यहाँ पर आपको पहला दे रखा है, पहली आकृति दे रखी है त्रिभुज। ये वो आकृति होती है जो तीन रेखाओं से बनती है, रेखाखंड से, है ना। तो अगर मैं इसके परिमाप और क्षेत्रफल की बात करूं तो इसका परिमाप होता है तीनों भुजाओं का योग, जैसे कि a plus B plus C। और अगर मैं इसके क्षेत्रफल की बात करूं तो वो होता है हाफ इंटू में b into में h। ये होती है ऊंचाई और ये होता है आधार। आधार मतलब कि ये और ऊंचाई मतलब कि ये, ठीक है। तो आपको ये सारे आकार, उनके परिमाप और उनके क्षेत्रफल अच्छे से याद करने हैं, तभी आप इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस होंगे वो कर पाओगे, ठीक है। फिर दूसरा आपको बोला है वर्ग। ये वो आकृति होती है जिसकी सारी ही भुजाएं बराबर होती हैं और इसका हर एक कोण जो है वो 90 डिग्री का होता है, ठीक है ना। अब अगर हम बात करें इसके परिमाप की तो इसका परिमाप होता है फोर इंटू में ए, और ए का मतलब है यहाँ भुजा, क्योंकि इसकी सारी भुजाएं बराबर होती है इसलिए फोर इंटू में ए इसका परिमाप होता है। और अगर इसके क्षेत्रफल की बात करें वो होता है भुजा गुना भुजा। यहाँ भुजा ए है तो मतलब ए इंटू ए, जिसको हम बोल सकते हैं ए का ए स्क्वायर, ए की घात जो है वो दो लगा सकते हैं क्योंकि ए दो बार लिखा है यहाँ, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं हम आयत की। आयत वो होता है जिसकी आपके पास जो आमने सामने वाली भुजाएं हैं वो बराबर होती हैं और इसका हर एक कोण 90 डिग्री का होता है, जैसे वर्ग का होता है, ठीक है। अगर बात करें इसके परिमाप की तो वो होता है two multiply L plus B, ठीक है। एल आपके पास ये है और बी आपके पास ये है। और इसके क्षेत्रफल की बात करें तो वो होता है एल इंटू में बी, ठीक है। उसके बाद है समांतर चतुर्भुज। ये वो चतुर्भुज होता है जिसकी आमने सामने की भुजाएं जो है ना वो बराबर तो होती ही होती हैं, साथ साथ समांतर भी होती हैं, ठीक है। अब अगर हम इसके क्षेत्रफल और इसके परिमाप की बात करें यहाँ पर तो इसका परिमाप सेम वही होता है जो हमारे पास किसका होता है, आयत का होता है। बस यहाँ पर आ जाएगा टू मल्टीप्लाई में ए प्लस बी, और ए और बी इसकी भुजा ही है, ठीक है। और अगर हम इसके क्षेत्रफल की बात करें वो होता है बी इंटू में एच, एच मतलब इसकी ऊंचाई है और बी मतलब इसका आधार है।
ठीक है, उसके बाद बात करते हैं हम समचतुर्भुज की। ये वो चतुर्भुज होता है जिसकी चारों भुजाएं बराबर होती हैं और इसके जो विकर्ण होते हैं ना वो लंब समद्विभाजक होते हैं, मतलब कि यहाँ पर 90 डिग्री का कोण बना रहे होते हैं। ठीक है, और भुजाएं सारी इसकी बराबर होती है जैसे वर्ग की होती है। अगर हम इसके परिमाप की बात करें तो वो होता है फोर मल्टीप्लाई ए, और ए का मतलब भुजा ही है क्योंकि इसकी भी भुजाएं बराबर होती हैं, वर्ग की भी, तो दोनों के परिमाप एक जैसे होते हैं। ठीक है, अब अगर इसके क्षेत्रफल की बात करें तो वो होता है हाफ इंटू में D one into D two, और डी वन डी टू क्या है, इसके विकर्ण है। ठीक है, जो ये आपको अंदर दे रखे हैं ये। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं समलंब की। समलंब क्या होता है, जिसके आमने सामने की सिर्फ एक ही रेखा, एक रेखा युग्म जो है वो समांतर होता है, मतलब कि ये दोनों ही समांतर हैं, ये दोनों समांतर नहीं है, जबकि समांतर चतुर्भुज में दोनों जोड़े होते हैं। ठीक है, अगर हम इसके परिमाप की बात करें तो सारी भुजाओं का योग है, मतलब A plus B plus C plus D. और अगर इसके क्षेत्रफल की बात करें तो वो होता है हाफ इंटू में एच, एच मतलब इसकी ऊंचाई, और यहाँ पर आ जाएगा ए प्लस बी, जो इसकी समांतर भुजाएं हैं उनका योग, एक ही जोड़ा होता है ना, तो ए प्लस बी वही वाला है यहाँ। ठीक है, उसके बाद सामान्य चतुर्भुज की बात करें, अभी तक हम सिर्फ चतुर्भुज के जो प्रकार होते हैं उनके बारे में बात कर रहे थे, लेकिन एक सामान्य चतुर्भुज देखें जो ना आयत है अभी फिलहाल के लिए, ना वर्ग है, ना समचतुर्भुज है, ना समांतर चतुर्भुज है, तो उसका परिमाप और क्षेत्रफल क्या होगा। ठीक है, तो ये चार भुजाओं वाला, चा, चार भुजाएं होती हैं इसके अंदर, ठीक है ना, तो इसका जो परिमाप होगा वो चारों भुजाओं का योग होगा। ठीक है, और इसका जो क्षेत्रफल होगा वो क्या होगा, हाफ इंटू में डी वन, डी वन मतलब एक विकर्ण, और एच वन एच टू ये वाले जो ऊंचाई लेनी है। ठीक है, ये इसका क्या हो जाएगा, सूत्र हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं वृत्त की, आखिरी है ये। ठीक है, वृत्त आपको पता है, ये इसमें जब हम परिमाप देखते हैं ना तो उसे हम परिधि बोलते हैं, परिमाप नहीं बोलते। ये आपके पास कोई बहुभुज नहीं है, क्यों? क्योंकि ये रेखाखंड से नहीं बना हुआ, ये बिंदुओं से बना हुआ है। ठीक है, तो अगर हम इसकी परिधि की बात करें तो वो होता है टू पाई आर. परिधि और परिमाप सेम चीज है, बस जो बहुभुज होते हैं उसमें परिमाप बोलते हैं और जो ये बहुभुज नहीं है तो इसलिए इसमें हम उसे परिधि बोलते हैं। ठीक है, आर का मतलब होता है यहाँ पर त्रिज्या, पाई का मतलब ट्वेंटी टू बाय सेवन है और टू है आर ये रहा, जितनी भी त्रिज्या का आपने ये वृत्त बनाया होगा वो। ठीक है, अगर इसके क्षेत्रफल की बात करें तो पाई आर स्क्वायर होता है। तो ये जो सारे सूत्र आपने किए, परिधि, परिमाप, क्षेत्रफल सबके किए, ये आपको अच्छे से याद होने चाहिए। और आप ऐसा भी कर सकते हैं कि इन्हें याद करके ये पूरी जो आपको तालिका दे दी गई है इसे आप अपनी कॉपी में एक बार दोबारा से बना लें, ताकि आपका रिवाइज भी हो जाए और ये सारे सूत्र आपको अच्छे से याद हो जाए। ठीक है, इसी के साथ हमारी वर्कशीट कंप्लीट। इससे रिलेटेड क्वेश्चंस नेक्स्ट वर्कशीट में करेंगे, वर्कशीट नंबर 28 में। कोई भी डाउट हो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.